हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। हमारे चैनल में आप सबका दिल से स्वागत है। सो फाइनली गाइस डिस्कस करने वाले हैं हम निफ्टी के बारे में एंड banknifty के बारे में। चूँकि आप जानते हैं कल है 10July और कल आपकी banknifty की एक्सपायरी है। आपकी banknifty मैक्सिमम टाइम आपकी साइडवेज रही, थोड़ा सा सुबह मूवमेंट आया था, लेकिन जैसे कि मैं आप सबको पहले ही बता रखा हूँ कि सुबह सुबह अगर आप 15 मिनट ना ट्रेड करें तो ज़्यादा बेटर होगा, और अगर आपने नहीं किया होगा तब भी आप खुश रहे होंगे यहाँ पर। क्योंकि देखिए 15 मिनट का मतलब ये है कि आप यहाँ पर देख लीजिए 15 मिनट की कैंडल, ठीक है। अब अगर आप इस तरह से 15 मिनट की कैंडल देखेंगे तो क्या ही आपको बताइए क्या मिलेगा यहाँ पर, आप खुद चेक कर सकते हैं। मार्केट लिस्ट में ये बोलता हूँ कि इस समय की मार्केट में आपको 15 मिनट रुकना है, उसके बाद आपको ट्रेड मिलता है तो ट्रेड करिए, नहीं मिलता तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जैसा कि आज आप यकीन नहीं करेंगे, आज हमने banknifty में हाथ नहीं लगाया है और ग्रुप में भी हमने कोई अपडेट नहीं दिया banknifty के बारे में, क्योंकि यहाँ पर जब कोई ट्रेड मिले तब तो हम आपको बताएँ। देखिए यहाँ पर बिना लॉजिक के अगर हम यहाँ पर कोई ट्रेड आपको देंगे उसमें आपका एसएल हीट होगा, उसमें आपका नुकसान होगा। और मेरा देखिए मेन मोटो ये रहता है कि मेरे जितने भी न्यू ट्रेडर हैं उनको यहाँ पर नुकसान नहीं होना चाहिए, और अगर नुकसान हो तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप उस नुकसान से निकलिए, वो सबसे बेस्ट चीज़ होती है। क्योंकि मार्केट अगर आज हमको मोमेंट नहीं दिया तो आज कोई बात नहीं है, हमको कल मोमेंट मिल जाएगा और कल हम वहाँ से पैसा बना लेंगे। लेकिन अगर इस ऐसे कंडीशन में हम यहाँ पर बने रहे तो यहाँ पर हमारा बार बार एसएल हीट होगा, बार बार एसएल हीट होगा, बार बार इस तरह से एसएल हीट होगा और साथ में टाइम डीके। आप यहाँ पर पैसा नहीं कमा सकते ऐसी मार्केट में। ऐसे में क्या करना चाहिए हमको, बिल्कुल आप भले चार्ट में बैठे रहें दोस्त, लेकिन आपको यही एक मार्केट के अंदर सबसे अच्छा चीज़ है। जिस दिन आप ये सीख जाएँगे कि आप दिन भर बैठे रहिए, दिन भर बैठे रहिए, जब तक आपको यहाँ पर अच्छा ट्रेड नहीं मिलता, जब तक आपको ब्रेकआउट ब्रेकडाउन नहीं मिलता, आप बैठना सीखिए। अगर आप वो बैठना सीख जाएँगे, आप यकीन करिए पैसा आप कमाएँगे। लेकिन अगर आप हर जगह ट्रेड ढूंढेंगे, ये ग्रीन कैंडल, ये ग्रीन कैंडल, ये रेड कैंडल, ये ग्रीन कैंडल में ट्रेड ढूंढेंगे, मैं मानता हूं आपका अगर आप यहां पर 4 ट्रेड लेंगे, आपका यहां पर एक ट्रेड सही हो जाएगा, दूसरा ट्रेड आपका मानता हूं सही हो जाएगा, लेकिन जो पाँच, तीस, चौथा ट्रेड होगा ना आपका, वो आपको बहुत बड़ा यहाँ पर नुकसान करके चला जाएगा और आपको पता भी नहीं लगेगा। फिर आप यहाँ पर पछतावा करते रहेंगे, फिर आप और क्वांटिटी ऐड करेंगे। क्योंकि जब लॉस होता है ना, तो जब एक न्यू ट्रेडर होता है ना, जो साल दो साल का होता है, एक साल दो साल का जब न्यू ट्रेडर, न्यू ट्रेडर होता है, वो क्या करता है, एवरेजिंग करने में बहुत माहिर होता है। उसको पता नहीं क्या शौक होता है, उसको एवरेजिंग करने का बहुत शौक होता है। और जैसे जैसे आप पुराना होते जाएंगे, आप एवरेजिंग उस दिन से करना बंद कर देंगे, क्योंकि आपको मार्केट की लीला पता चल जाएगी कि मार्केट में कभी एवरेजिंग नहीं करना चाहिए, चाहे आपको वहाँ पर नुकसान हो, चाहे आपका लॉस हो, भले वो आपका 5 रुपये की प्राइस आ जाए, भले वो 10 रुपये की प्राइस आ जाए, भले वो कितनी आ जाए, आप कभी एवरेजिंग नहीं करेंगे मार्केट में। आपने जो एक बार कमिटमेंट अपने से कर लिया कि नहीं यार मैं अगर 2 लाट में है ट्रेड, तो या तो मेरा 2 लाट में यहाँ पर पूरा नुकसान हो जाए या तो मुझे Profit दे दे, आप 2 ही लाट में करेंगे।
एवरेजिंग करना इस मार्केट के अंदर सबसे बड़ा गंदा गेम होता है, आप समझिए। यहाँ पर डिस्कशन करेंगे कि आपको यहाँ पर फाइनली किस तरह से ट्रेड करना है, क्या हमारे लेवल प्लान होने चाहिए, किस तरह से मार्केट रिजेक्ट कर सकती है, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ हमारे चैनल में अगर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। ओके, यहाँ पर ये जो आप ट्रेंड लाइन देख रहे हैं, ट्रेंड लाइन में कोई चेंजमेंट नहीं है। ये सपोर्ट आप देख रहे हैं, सपोर्ट में कोई चेंजमेंट नहीं है, वही हमारा सपोर्ट है, वही हमारा ट्रेंड लाइन है। बस बात ये है कि यहाँ पर मार्केट ने क्या किया है, यहाँ पर अगर आप देखते हैं मार्केट ने इसी तरह से इस तरह से ये रेंज में पूरे पूरा दिन बिता दिया है। अब अगर ये रेंज बन चुका है तो कल का भी सेम यही रेंज रहेगा। देखिए कल का भी सेम आपका यही रेंज रहने वाला है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर रेंज इस तरह से कुछ ड्रा कर सकते हैं। यहाँ पर रेक्टेंगल उठाइएगा, यहाँ से ये वाला आपका रेंज है, ये देख लीजिए। नो ट्रेडिंग जोन मतलब नो ट्रेडिंग जोन दोस्त, नहीं करना ट्रेड। मैं बता रहा हूँ, भले कल एक्सपायरी है इसकी, इस रेंज में जब तक आपकी Bank Nifty रहेगी आप नो ट्रेडिंग जोन कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। हम दूसरे भले इंडेक्स में शिफ्ट हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। बट अगर इसका ब्रेकडाउन करेगा आपको एक अच्छा मौका मिलेगा यहाँ पर पुट बाई करने का। और आप यकीन करिए जो आपका पचास रुपये वाला चालीस रुपये वाला जो पुट होगा ना, अगर यहाँ से ब्रेकडाउन करता है इस एरिया से आपका fifty two thousand three hundred का अगर ये ब्रेकडाउन करेगा तो आपका जो पचास और चालीस रुपये वाला जो पुट है ना, वो आपको दो सौ जाने में टाइम नहीं लगाएगी Bank Nifty. ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है, इसको नोट करिएगा थोड़ा सा। तो इस जगह जब आप ब्रेकडाउन में ट्रेड करेंगे आपको ये अच्छा एक ट्रेड मिलेगा। दूसरा ट्रेड ऊपर की तरफ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब ये आपकी जो रेंज है, ये आपकी ट्रेंड लाइन है, इस ट्रेंड लाइन का जब ब्रेकआउट करे, अब जब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करेगा तो आपको क्या होगा, ये एरिया का भी आपको ब्रेकआउट कर देगा। ये जो आपके यहाँ पर है ना, ये, ये रेजिस्टेंस आपके बनेंगे, तो इस एरिया का भी ब्रेकआउट कर देगा जब आपको ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करेगा। तो ये भी ट्रेड आपको जब भी मिलेगा यहाँ पर काल की तरफ का भी ट्रेड, तो ये भी आपको एक अच्छा मिलेगा, जो कि आपका fifty two thousand seven hundred का आपका इस तरह इसके ऊपर आपका जो सी की पोजीशन आप यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखें, चूंकि आप जब fifty two thousand seven hundred की जैसे मार्केट यहाँ से निकलेगी तो एक यहाँ पर एक सूटअप आएगा। सूटअप क्यों आएगा उसका रीज़न आपको यहाँ पर बताता हूँ। देखिए क्या हुआ था इस जगह, इस जगह क्या हुआ था बताइए। मार्केट ने जब ये गैप डाउन ओपनिंग दिया था ना, यहाँ पर एक बात बताता हूँ आपको, मार्केट ने क्या किया था, बहुत बड़ा गैप डाउन ओपनिंग दिया था इस दिन, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की गैप डाउन ओपनिंग दिया था। इसके बाद क्या हुआ कि जब गैप डाउन ओपनिंग दिया था तो इस जगह, ये जो जगह थी ना, इस जगह में जो आपकी सेलर की यहाँ पर क्वांटिटी फिलअप मतलब रखी हुई थी, सेलर की यहाँ पर क्वांटिटी थी। तो जब सेलर की यहाँ पर क्वांटिटी थी तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह से बिक बना मार्केट के अंदर और इनकी क्वांटिटी को फिलअप किया गया, ठीक है, आप इनकी क्वांटिटी को फिलअप किया गया कौन से सेलिंग में। इसके बाद फिर फर्दर आपके मार्केट यहाँ से नीचे आ गई। तो इसका मतलब ये है कि जो यहाँ पर इन्होंने क्वांटिटी को फिलअप किया है सेलर ने, उनका अभी स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर पड़ा हुआ है। कहाँ पर उनका स्टॉप लॉस पड़ा हुआ है? इस जगह में, मतलब 53,000 में इनका स्टॉप लॉस पड़ा हुआ है। मेरी बात आप समझ रहे हैं? तो जो इनका स्टॉप लॉस पड़ा हुआ था, अगर मार्केट आपकी Bank Nifty यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश किया तो यहाँ पर क्या होगा, इनको डर, मतलब इनको डर लगना शुरू होगा। और जैसे इनको डर लगना शुरू होगा तो ये अपनी पोजीशन को एग्जिट करना शुरू करेंगे। क्योंकि एक्सपायरी है, एक्सपायरी में आप जानते हैं कि जब मोमेंट आता है ना तो उसमें क्या होता है, गामा का इफेक्ट बहुत बड़ा पड़ता है। जैसे ही आपका मोमेंट आता है तो आपका बीस रुपये वाला जो आपका यहाँ पर देखते होंगे जो ऑप्शन है वो आपका पचास रुपये जाने में टाइम नहीं लगता। तो सबसे ज़्यादा डर इनको एक्सपायरी के दिन होता है, क्योंकि इन्होंने जो प्रीमियम लेना था इन्होंने ये प्रीमियम तो ले लिया यहाँ पर दो दिन के अंदर, बट अब अगर ये बैठे हुए हैं, ठीक है, बैठे हुए हैं अगर, तो इनका जो यहाँ पर प्रीमियम है, मान लो मैं मानता हूँ कि यहाँ पर जो इन्होंने सेल किया होगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो इन्होंने सेल किया होगा, मानता हूँ मैं, मान लो यहाँ पर तीन सौ की प्रीमियम इन्होंने सेल किया होगा, तो इस जगह ये जो दो तीन दो दिन मार्केट आपकी चली, ये जो तीन सौ वाला प्रीमियम है ये एक सौ पचास रुपये आपका हो गया होगा, ठीक है। अब जो एक सौ पचास रुपये हो गया, तो अगर इनका अभी भी पेट नहीं भरा है, ठीक है, ये क्या करेंगे, जैसे अगर इनको जैसे एक सौ पचास का है तो ये यहाँ से लेकर के अगर मार्केट जैसे यहाँ से बम करेगी ना, तो ये जो आपका फिफ्टी थ्री थाउजेंड का जो प्रीमियम है ना वो इतना तेज़ी से भागेगा कि ये जो तीन सौ है ना ये तुरंत ही इनका स्टॉप लॉस हिट होगा और भागेंगे यहाँ से। तो जैसे ही ये भागेंगे तब मार्केट आपकी बूम करके यहाँ से फिर शूटअप करती है। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ये जो इनके स्टॉप लॉस है यहाँ पर अभी पड़ा हुआ है, तो मार्केट इनका ऐसे लेने के लिए आ सकती है। रीजन आप समझ गए। अब यहाँ पर बहुत से लोग कमेंट में, एक कल बंदा एक कमेंटमेंट कर रहा था कि अगर तुम ऑपरेटर को इतना ही समझते हो तो तुम पता नहीं यूट्यूब में क्यों वीडियो बना रहे हो। अरे बड़े भैया हम नहीं समझते, क्या करें। अब आपको अच्छा नहीं लग रहा है वीडियो तो आप मत देखिए, बाकी मैं तो देखो बताने की कोशिश करता हूँ लॉजिकली कि ये हो सकता है। अब अगर आपको ज़्यादा शौक है तो आप आइए हमारे ग्रुप में, Telegram ग्रुप में, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि क्या यहाँ पर किस तरह से लॉजिकली चलती है और हम वहाँ पर किस तरह से बताते हैं, ठीक है। कभी सोचना, और अगर आप देखना होगा तो यहाँ पर खुद आप देख लेना कि क्या होगा मार्केट के अंदर, ठीक है। ज़्यादा हमको यहाँ पर अपना बड़ाई करने की आदत नहीं है, ठीक है। मैं तो सिर्फ यही बोलता हूँ कि भैया मैं सड़क छाप आदमी हूँ, मैं बिल्कुल अनपढ़ हूँ, बस सीधी सी बात बता रहा हूँ कि यहाँ पर देख लेना कि कल क्या होने वाला है, समझ रहे हैं। तो आप खुद चेक कर लेना, अगर आपको ज़्यादा कमेंट करने का शौक है तो आपको खुद पता चल जाएगा। ओके चलो, तो आप यानी भाई यहाँ पर पता नहीं कितने तरह के कमेंट आते रहते हैं। वहाँ पर अगर मैं सोलह हज़ार सत्रह हज़ार के अपने व्यूवर्स के बीच में अगर एक कमेंट इस तरह से करने लगा तो कोई अच्छा नहीं लगता है। यानी भी उनको रिप्लाई मिल जाती है, हमारे व्यूवर्स अच्छे तरह उनको रिप्लाई दे देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा लॉजिक था ये बताने का कि भैया जब आपको इसके ऊपर अगर मार्केट निकलेगी तो इनको डर लगेगा, तो जब डर लगेगा तो सिंपल बात है कि आप उनका एसएल हिट होगा, अपनी वो पोजीशन से एग्जिट करेंगे। और जब कोई भी सेलर जो होता है, समझिए कि मान लो आपको कॉल सेल यहाँ पर कोई कर रखा है, ठीक है, सी को सेल कर रखा है, ठीक है, तो जब सी को सेल करेगा तो जब उसका एसएल हिट होगा तो क्या करेगा, मतलब उसके जैसे नज़दीक यहाँ पर मार्केट आना शुरू होगा तो उसका क्या होगा, वो सी को बाई करेगा, करेगा कि नहीं करेगा बताइए।
तो ऑलरेडी मार्केट में यहाँ से बाइंग आ रही है, ठीक है। मार्केट में ऑलरेडी मान लो पीछे से बाइंग आ रही है और इसके बाद क्या हुआ, ये जो कॉल सेलर थे इन्होंने दोबारा यहाँ पर अपना क्वांटिटी को इन्होंने क्या किया, स्क्वायर ऑफ करना शुरू कर दिया, मतलब बाई करना शुरू किया। तो जैसे ही बाई करना शुरू किया तो वहाँ पर क्या होता है, डबल फोर्स पड़ता है। मैं आपको कई वीडियो के माध्यम से बता रखा हूँ कि यहाँ पर डबल फोर्स पड़ता है। तो फिर मार्केट में क्या आती है, बड़ी तेज़ी से आपके साथ ऊपर की तरफ मार्केट जाती है। और आपने देखा होगा जिसको हम शॉर्ट कवरिंग के नाम से जानते हैं, मतलब जो यहाँ पर शॉर्ट बनाए थे ना उसको ये लोग कवर किए हैं, इस वजह से मार्केट बूम करके ऊपर जाती है, ठीक है। तो ये कहानी बनेगी, आप देख लेना। बाकी देखो भैया मार्केट है, मार्केट की लीला परंपरा है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। मैं यहाँ पर आपको तथागत यहाँ बोलता हूँ कि हंड्रेड परसेंट मार्केट में जो भी ये सब है तुक्का है, आपको सब अपने कैपिटल का सबसे विशेष ध्यान रखना है, सीधी सी बात। चलो तो ये हो गया आपका ऊपर की तरफ रेंज, नीचे की तरफ। अब रही बात गैप अप गैप डाउन के केस में, देखिए तो गैप अप गैप डाउन, अगर मान लीजिए बड़ा गैप ओपन हो जाता है तो गैप अप का मतलब हो गया पहले ये यहाँ थो, थोड़ा सा ये डरेंगे, तो ये डर, डर के मारे क्या करेंगे, हो सकता है मार्केट को ये लोग गिरा देंगे, ठीक है। तो मार्केट को अगर गैप अप होकर के गिरती है मार्केट, तो ये समझ जाइएगा कि इन लोगों का प्लान ये है कि भैया यहाँ से अपने सबसे पहले बचत मतलब बचाव करके एग्जिट कर लो। तो मार्केट अगर गैप ओपन हो करके यहाँ से मान लीजिए इधर कहीं गैप ओपन हो और गैप ओपन होकर के नीचे आती है, तो ये जो सपोर्ट आपका बनेगा ना यहाँ से, ये सपोर्ट अगर बना करके फर्दर मार्केट ऊपर जाए तो यहाँ पर आपको फिर काल इसी जगह आपको यहाँ पर सोचना चाहिए, इस जगह आपको काल की पोजीशन देखना चाहिए, ठीक, ओके। अब गैप अप खुल करके मान लो कंटिन्यू ऊपर जाती है तो फिर भैया कंटिन्यू ऊपर जाएगी, क्योंकि फिर क्या रहेगा ना मार्केट में जो ऊपर के स्टॉप लॉस पड़े हुए हैं, ठीक है, ध्यान रखना ये जो ऊपर के स्टॉप लॉस पड़े हुए हैं ना, फिर मार्केट कंटिन्यू इनको फिर जो है तो किडनैप करने जाएगी, ओके, और ऑल टाइम हाई के लिए भी फिर तैयारी करेगी। तो हो सकता है कि मार्केट जो यहाँ पर रुकी हुई है, आप यहाँ पर रुकी हुई दिख रही है, तो हो सकता है कि ऑल टाइम हाई की भी तैयारी कर रही हो कल के डेट में, तो ये भी आपको भूलना नहीं चाहिए, ठीक है। तो मार्केट है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ कि यहाँ पर अभी stop loss all time high के ऊपर क्रिएट है, तो मार्केट अगर इनका एस एल खाई और ऊपर गई तो फिर ऑल टाइम हाई की तरफ भी जाने की इसकी पूरी की पूरी उम्मीद हो सकती है, ओके। अब नीचे का काम, नीचे देखिए इसके नीचे आएगी तो हम नीचे के पुट की भी तैयारी करेंगे, और जब हम पुट की तैयारी करेंगे तो आपको यहाँ पर लेवल्स देखो, आपको ऑलरेडी दिख रहे होंगे लेवल पुट की तरफ के। पहला लेवल आपका फिफ्टी टू थाउजेंड दिख रहा है ना, और सेकंड लेवल आपका जो मार्केट यहाँ से आपको बचा करके गई थी वो लेवल आपके यहाँ पर fifty one thousand eight hundred के आ रहे हैं, ठीक है। तो मार्केट में ध्यान रखिएगा कि आपके लेवल fifty two thousand and fifty one thousand eight hundred के नीचे के भी लेवल आपके हो सकते हैं इस तरह से। बट दोबारा बोलूँगा, देखो कोई भी ट्रेड आप लेते हो यहाँ पर आपको बीच बीच में अपने प्रॉफिट को बुक करते रहना है। यहाँ पर ऐसा नहीं करना कि नहीं नहीं मुझे मार्केट में बैठे रहना बैठे रहना। दूसरा अवॉइड मैंने आपको इस रेंज में आपको मैंने ट्रेड ही अवॉइड कर दिया कि इस रेंज में आपको कोई ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। तो आपको इसी तरह से आपको Banknifty में ट्रेड करना है। बाकी देखिए यहाँ पर फिबोनाची का कोई यहाँ पर लेवल अगर आप बनाते हैं यहाँ से नीचे से, तो मैं आपको चेक करवा देता हूँ एक बार।
जैसे ये देखिए फिबोनाची आप उठाइए यहाँ से, और ये जो आपका नीचे वाला लो पॉइंट था, और अगर इसकी हाई पॉइंट से आप यहाँ पर टच करते हैं तो आपका देखिए फिबोनाची का लेवल क्या बन रहा है, ठीक है। तो ये अभी तक आपका fifty percent, zero point five percent के नीचे ही मार्केट है। ये जो आपको मैंने यहाँ पर बताया था ना, स्टॉप लॉस आपका ये मतलब fifty two thousand seven hundred, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि फिबोनाची के जब तक ये नीचे है तो आपको यहाँ पर मतलब पुट के तरफ ही देखना है। अगर इसके ऊपर चली जाएगी तो फिर मार्केट आपकी यहाँ पर जो आपका जीरो पॉइंट सिक्स वन का लेवल है वहाँ तक जाने की कोशिश करेगी और आपका इनका स्टॉप लॉस लेने भी जा सकती है। ओके, इसलिए आप यहाँ पर फिबोनाची भी आपको बना करके यहाँ पर मैं दिखा दिया हूँ, ठीक, समझ गए बड़े भाई। चलो अब यहाँ पर साथ साथ चलते हैं, आपको निफ्टी के अंदर भी यहाँ पर डिस्कशन करेंगे, निफ्टी में आपको क्या ट्रेड करना है, क्योंकि निफ्टी में भी बहुत से लोग यहाँ पर ट्रेड करते हैं और बहुत सुपर मूव आया है निफ्टी में, आपने देखा होगा। मैंने आप लोगों को बताया भी था कि भैया निफ्टी ऑल टाइम हाई को तो क्रॉस कर गई, कोई दिक्कत नहीं। मैंने ग्रुप में बताया था कि निफ्टी ऑल टाइम हाई को तो क्रॉस कर गई, लेकिन अब समस्या वहाँ पर रिलायंस की हो रही थी। अब रिलायंस की जो समस्या थी वो आपने देखा भी होगा कि वह डाउन साइड था। अब वहाँ पर डर लग रही थी कि भाई किस, जैसे मान लो कि इधर आप लेते, मैं मानता हूँ यहाँ पर आप प्रॉफिट बनाते, कोई ऐसी दिक्कत नहीं थी। जैसे ये twenty four thousand four hundred को ब्रेकआउट किया था ना, मैंने आप लोगों को मैसेज दे दिया था कि भाई निफ्टी आपका ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट कर चुका है, बट समस्या यहाँ पर थी रिलायंस का। आप देखो मार्केट यही तो होता है ना कि रिलायंस अगर गिरा तो आपके निफ्टी को आपको वो कर देगा, नीचे गिरा देगा, फिर यहाँ पर एसएल हिट होने के चांसेस रहते हैं। बट ठीक है, एक चीज़ बहुत अच्छा हुआ है इस निफ्टी के अंदर कि इसके ऊपर क्लोजिंग दिया आपके ऑल टाइम हाई के ऊपर क्लोजिंग दिया है, बहुत अच्छी बात है ये। तो अगर ऑल टाइम हाई के ऊपर क्लोजिंग दिया है तो देखिए यहाँ पर सिंपल एक रेंज बना लीजिएगा, आपका स्टॉप लॉस यही होगा, नीचे का मतलब आपका ये हो गया रेंज और ऊपर का आपका ऑल टाइम हाई का रेंज हो गया। अब अगर यहाँ पर रेंज में खुलती, इसके ऊपर ब्रेकआउट करती, बिल्कुल आप यहाँ पर बैठे twenty four thousand five hundred twenty तक का आपका ऊपर का लेवल है, क्योंकि ऊपर भाई ये कोई आपका रजिस्टेंस नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ऊपर खुला आसमान है। तो खुला आसमान का मतलब ये है कि जब भी आप ऊपर का ट्रेड लें तो आप रिलायंस और टीसीएस का थोड़ा सा जरूर ध्यान रखें। ओके, अब नीचे वाली समस्या ये है कि नीचे जब आपका जैसे मान लीजिए twenty four thousand four hundred के नीचे आती है यहाँ पर, ठीक, यहाँ पर ट्वेंटी फोर थाउजेंड इसके नीचे आती है, तो यहाँ पर भी देख लीजिए थोड़ा सा नीचे है तो आपको यहाँ पर देखिए निफ्टी में मैं बोलता हूँ कि काल के बारे में सोचना चाहिए, कब तक, जब तक आपकी twenty four thousand three six zero के नीचे नहीं आता, समझ रहे हैं। जब ये twenty four thousand three six zero के नीचे आएगा तभी हम यहाँ पर पुट के बारे में सोचेंगे। और इसके बाद आप यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन बनाइए, ये देखिए ट्रेंड लाइन आपकी ये एक्सटेंड कर दीजिएगा थोड़ा सा, ये ये ट्रेंड लाइन को आपको भूलना नहीं है, ठीक है, इसको आप एक्सटेंड करिए। और ये जो आपका लेवल, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि भैया अगर मान लीजिए इसके नीचे यहाँ पर आए तो फिर हमको जो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं तो फिर ये वाला टारगेट हमको देखने को मिल सकता है, जो कि आपका twenty four thousand three hundred का लेवल है यहाँ पर। क्लियर मेरी बात समझ रहे हैं? थोड़ा सा इसमें क्या है कि आपकी बैंक सॉरी निफ्टी में चार्ट थोड़ा सा अटपटा बना हुआ है, ऊपर जाए तब तो बहुत बढ़िया है, ठीक है, ऊपर जाए मार्केट तब तो बहुत बढ़िया है। लेकिन अब बात यह है कि जैसे मान लीजिए हर एक डिप में, हर एक डिप में आपको बाइंग का एक ये क्या देगा, मतलब बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी देगा। तो आप देख लेना कि जैसे मान लीजिए इधर डिप करता है, इधर आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आपको बाई करना चाहिए। अब यहाँ पर दोबारा बोलता हूँ, अगर और हो सकता है इसके नीचे जाए, यहाँ पर आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी तो इधर करना चाहिए। कहने का मतलब ये कि भैया जब तक मार्केट बुलिश है तो यहाँ पर आपको ज़्यादा बेरिश के बारे में नहीं सोचना है। मार्केट अगर बुलिश है तो हमको बुलिश रहना है। बाकी देखेंगे अगर मार्केट में कुछ ऐसे अपॉर्चुनिटी बनेगी, प्रॉफिट बुकिंग का कुछ मौका मिलेगा तो ज़रूर हम यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचेंगे और पुट मतलब पुट के बारे में सोचेंगे। आप पुट के बारे में क्यों सोचेंगे? क्योंकि आप यहाँ पर देखिए एक चीज़, जो भी आपकी यहाँ पर बाइंग कैंडल, जितनी भी कैंडल आपकी बनी हुई है, कोई बड़ी बड़ी कैंडल नहीं बनी है, ठीक है। और यहीं पर देखना आप, जब भी आपकी सेलिंग वाली कैंडल बनेगी ना, तो ये पूरा एक दिन का पूरा जो भी आपका ये गैप है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये सिर्फ दो कैंडल में आपका कवर कर देगा। आपका पुट वाला केस दो कैंडल में आपका पूरा कवर कर देगा। तो जब आपको जो पुट का ट्रेड मिलेगा ना, ये बहुत तगड़ा मिलेगा, क्योंकि कभी भी जब ऊपर टॉप में मार्केट इस तरह से कामकाज करती है तो जब भी प्रॉफिट बुकिंग आती है तो बहुत तेज़ी के साथ प्रॉफिट बुकिंग आती है। उसमें क्या होता है कि सब लोग पुट की तरफ फिर भागते हैं, और दूसरी चीज़ जो यहाँ पर काल में बैठे हुए थे वो बहुत तेज़ी के साथ प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि अब पता नहीं कितना नीचे मार्केट चली जाएगी, और ऐसा होता नहीं है। तो इस वजह से वो जो कैंडल बनती है ना, रेड वाली कैंडल, वो बहुत तेज़ी से बड़ी बड़ी बन जाती हैं। इसके बाद फिर मार्केट क्या है, रिकवरी कर जाती है। इसका थोड़ा सा ध्यान रखिए, जब भी इस तरह से कुछ आपका एक्शन दिखे तो आपको यहाँ पर पुट के बारे में जरूर एक स्कैल्पिंग मानना चाहिए और एक अच्छा ट्रेड आपको मिलता है पुट में, ये ध्यान में रखना। क्योंकि मार्केट आप यहाँ पर देख लीजिए कंटिन्यू आपकी यहाँ पर देखिए बाइंग जो आ रही बिल्कुल इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से छोटी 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 आ रही। तो ये बाइंग में दम नहीं है, बाइंग में कोई दम नहीं है। बस बात ये है कि ठीक है मार्केट ऊपर जा रही तो धीरे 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 करके बाइंग हो रही, ओके। बट जो प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ये मैं आपको बता रहा हूँ, बड़ी कैंडलों से साथ यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आएगी। और मतलब ये जो इतना भी एक दिन का यहाँ दो दिन का ये मार्केट ऊपर गई आपका एक दिन के अंदर पूरा कवर कर देगी, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखें, बाकी देखेंगे जैसा होगा तो वहाँ पर हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। ऊपर का लेवल हमने आपको बता दिया, अगर इसका ब्रेकआउट करेगा तो कोशिश करेंगे हम यहाँ तक, या आपकी जो ट्रेंड लाइन जा रही है यहाँ तक भी आपका हो सकता है। हाँ, ऊपर अगर ब्रेकआउट करेगा तो हम यहाँ पर कॉल जरूर बाई करेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से आप ट्रेड करिएगा। बाकी यहाँ पर आपका निफ्टी में जैसा कुछ बताने लायक है नहीं, देखेंगे अगर आपका रिलायंस पॉजिटिव रहा, टीसीएस पॉजिटिव रहा, तो यहाँ पर फिर हम कुछ अपनी पोजीशन बनाएंगे और आपको ग्रुप में अपडेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपने वीडियो को बाइंड अप करता हूँ। आशा करता हूँ यहाँ पर कुछ ना कुछ समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में कमेंट जरूर करें। और एक चीज़ मैं आपसे बताना चाहता हूँ, बहुत से लोग मेरे Telegram का लिंक मांगते हैं। देखिए मेरे Telegram का लिंक आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। आप Telegram में मत सर्च करिए मुझे, आप सर्च करेंगे वहाँ पर मेरा आपको लिंक मिलेगा ही नहीं, वहाँ पर आपको फ्रॉड ग्रुप मिलेगा जिसका आपने देखा होगा, वहाँ पर भी वो 100 profit daily करके लिखता है, और वो 100 profit daily करके जो लिखता है ना, वो आपसे पैसा का डिमांड करता है कि आप इतना पैसा दो, आपका ये हो जाएगा वो हो जाएगा। बड़े भाई मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप हमारी वीडियो देखें ना देखें, हमारे चैनल में आए ना आए, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट मैं आपसे एक रुपये की ना ही डिमांड करता, ना ही आपकी गाढ़ी कमाई मुझे चाहिए। आप जो एक रुपये किसी को देते हैं, जो आप दो चार हज़ार किसी को देते हैं, प्लीज़ आप उससे ट्रेडिंग सीखिए, वो ज़्यादा आपको बेस्ट होगा, क्योंकि आप एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर बनेंगे। अगर आप वो पैसा किसी को देंगे, आपको दो चार दिन वो Profit दिलवाएगा, उसके बाद आपको वहाँ पर लूटना खसोटना शुरू कर देगा। तो ऐसी गलती मत करिए, और कभी भी किसी को ऐसे डायरेक्ट तो पैसा कभी देना ही मत कि नहीं आपका पचास हज़ार रुपये मैं आपको एक दिन में एक लाख रुपये बना करके दे दूंगा। ये सबसे गंदी चीज़ है। ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि आपको पचास हज़ार रुपये के एक लाख रुपये बना करके उसी दिन आपको दे देगा, ठीक है। अगर वो देता तो इस मार्केट में क्यों आता, ये आपका इस तरह से लो-, लोभ लुभावने सपने नहीं दिखाता। तो प्लीज़ इस थोड़ा सा फ्रॉडगिरी से बचिए। मेरे नाम से चैनल है 100 profit daily करके, उसके 6000 से ज़्यादा कुछ सब्सक्राइबर हैं। बहुत अच्छी बात है, वहाँ पर लोग सब्सक्राइब करने जा रहे हैं। जो आपको कुछ मार्केट के बारे में बताता है वहाँ तो सब्सक्राइब करते नहीं, वहाँ तो उनको आना नहीं है, ठीक है। बट ठीक है, मैं जैसे कि बताया कि मुझे देखो कोई दिक्कत नहीं, आप आएँ ना आए, वीडियो मेरी देखें ना देखें, बट भैया मुझे पैसे से मतलब नहीं है, ना ही आपका एक रुपये मुझे चाहिए। सीधी सी बात है, मेरा फाइनल फुल एंड फाइनल मेरा वर्ड यही है कि मुझे आपसे एक रुपये की कोई डिमांड नहीं है, और ना ही मैं ये चाहता कि भगवान ऐसे कभी ज़िंदगी में मेरे बनाए कि मुझे एक पैसे की डिमांड करना पड़े, ठीक है। चलिए, तो चैनल आप अगर चाहेंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करिए, और अगर नहीं भी करते तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए वीडियो में, मैं आपको वहाँ पर लिंक आपको दे दूंगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, बाय बाय एंड enjoy करिए।